नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, मैं आज आप लोगों को UPSSSC आयोग के माध्यम से जो फार्मासिस्ट की भर्ती होनी है उसके बारे में बता रहा हूं। और UPSSSC के माध्यम से जो भी भर्तियां होंगी वो अभी मैं आगे पूरा बताऊंगा कैसे क्या करना है इसमें। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। सब्सक्राइब कर देंगे तो सबसे पहले वीडियो आपको मिलेंगे, जो भी लेटेस्ट अपडेट हम देंगे सबसे पहले आप ही को मिलेंगे। और लाइक करना ना भूलें दोस्तों, लाइक कर देते हैं तो मुझे वीडियो बनाने में अच्छा लगता है और अपडेट देने में अच्छा लगता है। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा जिससे सभी लोगों को यह न्यूज़ मिल जाए। दोस्तों, जो मैं आपको अपडेट देने जा रहा हूं वो पचास हज़ार पदों पर जो भर्ती होगी UPSSSC के माध्यम से उसके बारे में बता रहा हूं। इसमें फार्मासिस्ट की भर्ती भी है दोस्तों। पचास हज़ार जो पद भरे जाएंगे उसमें फार्मासिस्ट की भर्ती भी है और समूह गा के अंतर्गत है। और इसमें दोस्तों क्या करना है, इसके साथ में दोस्तों एक परीक्षा आपकी होगी, PET PET, उसमें एक परीक्षा होगी। जब वो परीक्षा आप निकाल लेंगे तो UPSSSC से कोई भी पोस्ट निकलती है तो आप जिस लायक एलिजिबल रहेंगे वह पोस्ट आप डाल सकते हैं। इसमें सबसे पहले आपको UPSSSC के साइट पे जाएंगे, वहाँ देखेंगे तो PET का एग्ज़ाम होगा और वह एग्ज़ाम कंडक्ट अप्रैल मई 2021 में होगा। PET एग्ज़ाम जो है प्रिलिमिनरी एलिजिबिलिटी टेस्ट है। आप दोस्तों इस टेस्ट को निकाल लेंगे तो उसके बाद आप कोई भी एग्ज़ाम UPSSSC के माध्यम से जो भी आता है जिसके लायक आप रहेंगे वो आप डाल सकते हैं। इसमें दोस्तों जो कैंडिडेट का है इसमें एज जो होगी 18 से 40 साल, जो PET एलिजिबिलिटी टेस्ट है इसमें इसमें उम्र जो है कैंडिडेट की 18 से 40 साल तक रहनी चाहिए। और इसमें जो आरक्षण पे हैं उनका जो है उसके माध्यम से है देखना पड़ेगा दोस्तों। और यह फॉर्म जल्द ही आने वाला है। और फॉर्म की जो फीस है जनरल और ओबीसी के लिए एक सौ पचासी रुपये है, एससी एसटी के लिए पंचानवे रुपये, फिजिकल हैंडीकैप के लिए पच्चीस रुपये है। तो दोस्तों फॉर्म जल्द ही आने वाला है क्योंकि परीक्षा इसका जो है अप्रैल या मई में होगा। उसके बाद जो है फार्मासिस्ट की भर्ती और भी भर्तियां आएंगी। अभी मैं दोस्तों इसको मैं आगे बता रहा हूं। दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, एक लाइक तो ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। इसका सिलेबस है जो दोस्तों, हिंदी का 25 क्वेश्चन आएगा, रीजनिंग से 25 क्वेश्चन आएगा, मैथ से 25 क्वेश्चन आएगा, जनरल नॉलेज से 25 क्वेश्चन आएगा, टोटल 100 क्वेश्चन आएंगे। इसमें टोटल 100 क्वेश्चन रहेंगे दोस्तों। और सभी सभी भाग से जो है 25-25 क्वेश्चन रहेंगे, 25-25 मार्क भी रहेगा, 100 नंबर का ये रहेगा दोस्तों।
और इसी के साथ में यह वन फोर्थ मार्क है, मतलब निगेटिव मार्किंग भी है, पॉइंट टू फाइव नंबर अगर एक क्वेश्चन आप गलत करते हैं तो माइनस मार्किंग भी है। यह टोटल सौ क्वेश्चन सौ नंबर का रहेगा और आपको टोटल 120 मिनट टाइम मिलेंगे, मतलब दो घंटे टाइम आपको मिलेंगे। तो दोस्तों बहुत अच्छे से तैयारी करिए, जिससे PET का एग्ज़ाम जब निकल जाएगा, PET जो है, तभी अगले लेवल के लिए आप तैयार हो पाएंगे। तो पहले आप PET के तैयारी बहुत अच्छे से करिए। इसके भी बारे में मैं बताऊंगा कि कैसे क्या तैयारी करना है। जो PET का एग्ज़ाम होगा दोस्तों, इसमें देख लीजिए परीक्षा आपकी जो होगी वो ऑफलाइन होगी। जब PET आप निकाल लेंगे तो मेंस एग्ज़ाम होगा। मेंस एग्ज़ाम के बाद जिसका इंटरव्यू, अगर इंटरव्यू है तो इंटरव्यू आपको क्लियर करना पड़ेगा। और यह PET एग्ज़ाम 120 मिनट यानी दो घंटे का होगा, सौ नंबर का होगा, पॉइंट टू फाइव मार्किंग जो है यह निगेटिव रहेगी और इंटर लेवल पे ही क्वेश्चन दोस्तों पूछा जाएगा ज़्यादा करके आपका। इसमें दोस्तों जो एजुकेशन है PET का जो दिया है, इसमें the PET could be conduct for both twelfth pass and graduation, graduation के लिए भी है और टेन प्लस टू के लिए भी इसमें से वैकेंसी आएंगी। तो आपको PET एग्ज़ाम जिस जिस डिग्री जिस डिप्लोमा पे रहेगा तो PET तो निकालना ही है दोस्तों। और इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस है, स्कोरिंग जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क जो है, एक मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क रखा जाएगा PET एग्ज़ाम क्लियर करने के लिए। उसके बाद मेंस एग्ज़ाम आपका होगा और उसके बाद फिर इंटरव्यू होगा, स्किल टेस्ट होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, इतने प्रोसेस हैं दोस्तों। तो सबसे पहले मैं तो आप लोग से यही कहूँगा कि आप लोग PET की बहुत अच्छे से तैयारी करिए, PET एग्ज़ाम की तैयारी बहुत अच्छे से करिए, क्योंकि समय बहुत ही कम बचा है। और इसका जो दोस्तों मैं बता रहा हूँ कौन कौन से पद आ रहे हैं, लेखपाल के पद आ रहे हैं, बेसिक शिक्षा से आ रहे हैं, माध्यमिक शिक्षा से आ रहे हैं। लेकिन हम लोगों का जो इसमें है दोस्तों, परिवार कल्याण विभाग, जो परिवार कल्याण विभाग है उसमें सबसे ज़्यादा पोस्ट है, नौ हज़ार दो सौ बाईस पोस्ट। और बाल विकास पुष्टाहार, ये भी, ये दोनों पोस्ट फार्मासिस्ट, जो भी फार्मासिस्ट किए हैं, डिप्लोमा किए हैं, डिग्री के लिए हैं, वो लोग ये दोनों पोस्ट बहुत अच्छे से डाल सकते हैं। डाल तो सब सभी लगभग लगभग नियर अबाउट डाल सकते हैं, केवल बेसिक शिक्षा और माध्यमिक शिक्षा छोड़कर दोस्तों। इसमें से नगर निकाय का हुआ, बाल विकास पुष्टाहार का हुआ, परिवार कल्याण का हुआ, ग्राम विकास का हुआ, ये सब पोस्ट आप डाल सकते हैं। तो PET का तैयारी बहुत अच्छे से दोस्तों करिए। परिवार कल्याण में भी कई पोस्ट अलग अलग से आएंगे, वो डिप्लोमा या डिग्री पर रहेंगे। तो दोस्तों PET का तैयारी बहुत अच्छे से करिएगा। दोस्तों आज के वीडियो में मैं जो फार्मासिस्ट की भर्ती आने वाली है और समूह गा के अंतर्गत पचास हज़ार जो पद रहेंगे उसमें अंग्रेजी भी पूछा जाएगा, ये भी ध्यान रखिएगा दोस्तों, क्योंकि जो पचास हज़ार पद आ रहे हैं उसके अंदर फार्मासिस्ट की भी भर्ती रहेगी, बाल विकास पुष्टाहार की भी रहेगी, परिवार कल्याण की भी रहेगी। और जो चार हज़ार पोस्ट इसके पहले निकली थी, मे भी हो सकता है वो भी पोस्ट इसमें ऐड किया जाए। तो दोस्तों आप आप लोग के पास अभी समय है, PET एग्ज़ाम का शेड्यूल भी जारी हो गया है और उसका कितना नंबर का होगा, कितने समय का होगा, तो अभी से आप लोग तैयारी शुरू कर दीजिए। और दोस्तों चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। लेकिन दोस्तों मैं आप लोग को ये भी बताना चाह रहा हूँ कि जो है ये UPSSSC के माध्यम से जो फार्मासिस्ट की भर्ती आएगी, यह परमानेंट भर्ती रहेगी, यह संविदा की भर्ती नहीं रहेगी। तो आप लोग बहुत अच्छे से मेहनत करके निकाल लीजिए, जिससे अगर आप लोग निकाल लेते हैं तो आप लोग का यह परमानेंट जॉब होगा। ये कि नहीं कि जो है संविदा की जॉब है, आज करो कल छोड़ दो, ऐसे वैसे। तो दोस्तों आज के वीडियो में जो भी मैं बताया हूँ बहुत अच्छे से बताया हूँ। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। यह न्यूज़ सभी भाई बंधुओं के पास पहुंच जाए, जिससे सभी भाई बंधु जान जाएं कि हाँ, यह पचास हज़ार पोस्ट के अंदर हम लोग की भी भर्ती आ रही है, क्या प्रोसेस है, कैसे निकालना है, पहला लेवल क्या है। तो दोस्तों लाइक ज़रूर, एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, जिससे सभी वीडियो आपको सबसे पहले।